Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज। और जैसा कि स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं जिन्होंने IOCL technical attendant या इंजीनियरिंग असिस्टेंट का एग्ज़ाम दिया था, उनका SPPT test कब होगा, क्योंकि वो रिजल्ट आप उसको ना बोल के शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट लिस्ट बोल सकते हैं। यानी कि जब रिटन टेस्ट में जो कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा उन्हीं को SPPT के लिए बुलाया जाएगा। तो क्योंकि काफ़ी दूर दूर सेंटर गया है तो स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा परेशान है। हालांकि इसके बारे में आपको अपडेट देने वाला हूं। जो स्टूडेंट सेंटर पर मौजूद हैं वहां पर सेंटर पर जो नोटिस लगाई गई है IOCL की तरफ से, उसके माध्यम से मैं आपको सूचित करने वाला हूं कि आपका जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का लिस्ट है वो कब तक आ सकता है, कब तक आएगा, कंफर्म है कब उस डेट दिन तक आ जाएगा और आपका SPPT कब होगा। तो आइए जो सेंटर पर नोटिस लगाया गया है IOCL की तरफ से उसकी तरफ चलते हैं, तो वहाँ से आपको सारी क्लैरिटी मिल जाएगी। देखिए, ये पहला जो नोटिस है स्टूडेंट की तरफ से भेजा गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। Indian Oil Corporation Limited pipeline प्रभाग, परीक्षार्थियों के लिए आवश्यक सूचना। यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी परीक्षार्थियों को सूचित किया जाता है कि 28/3/2022 की शाम में परीक्षा परिणाम घोषित किया जाएगा, यानी कि रिटन टेस्ट का जो रिजल्ट है वो घोषित किया जाएगा। यह इंडियन ऑयल की वेबसाइट, ये जो दी हुई है दो वेबसाइट पर देखा जा सकता है। दस्तावेज सत्यापन एवं SPPT test को निम्नलिखित सूची के अनुसार किया जाएगा। ठीक है, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और जो SPPT test है उसको निम्न अनुसार किया जाएगा। तो technical attendant Bihar and UP के जो हैं उनका 29/3 को होगा। Engineering assistant electrical Bihar and Jharkhand का 30 को होगा। Engineering assistant T&I Bihar का 30 को होगा। इंजीनियरिंग असिस्टेंट मैकेनिकल बिहार का 31 को होगा और engineering assistant operation Bihar and UP का 31/3 को होगा। अब कुछ लोग परेशान होंगे कि सिर्फ इसमें बिहार का क्यों दिया गया है, तो देखिए ये जो नोटिस होगा ये उसी रिजोन का होगा, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर सिर्फ इसका जो है जिस रिजोन में ये सभी स्टेट आते होंगे उसी रिजोन का ये नोटिस होगा, इसलिए सिर्फ उसी स्टेट के छात्रों का या उसी रीजन में जितने स्टेट आते हैं सिर्फ उसी का यहाँ पे सूची दिया गया है। चलिए, लेकिन आपको एक चीज़ ये तो क्लियर हो गई कि 28/3/2022 को शाम तक आपका जो रिजल्ट है रिटन टेस्ट का वो घोषित कर दिया जाएगा। आइए अब एक नोटिस और है उसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, ये जो है दूसरा नोटिस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं notice declaration of result, date 27/3/2022, time 7 PM का ये नोटिस है। Result shall be published in IOCL website, या IOCL का जो वेबसाइट है ये दिया गया है।
अगला देखिए, candidate shortlisted for skill या proficiency test shall also be informed through SMS in their registered mobile number, यानी कि वेबसाइट पर भी पब्लिश होगा और जो स्टूडेंट है उनकी जो मोबाइल नंबर है उस पर भी बता दिया जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, apart from this no other separate, यानी कि इसके अलावा और कोई कम्युनिकेशन के आपसे नहीं किया जाएगा। देखिए, only shortlisted candidate shall be invited to attend the skill proficiency physical test SPPT। अब देखिए अगला है, यहाँ पे देखिए लिखा है स्किल प्रोफिशिएंसी या फिजिकल टेस्ट SPPT आपका technical attendant 31/3/2022, post code and state Orissa, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जिन लोगों का पोस्ट कोड ये होगा और उड़ीसा से जो अप्लाई किए होंगे, ठीक है, जो उस रीजन में उड़ीसा आता होगा, उनका जो डेट है वो 31/3 को उनका SPPT होगा और 9 AM पर आपको वहाँ पे पहुँच जाना है। तो आप लोग अपना पोस्ट कोड मैच कर लीजिएगा यहाँ पर, और 31/3 को अगर आप सेलेक्ट होते हैं वेबसाइट पर 28 को मैंने जैसे ही बता दिया 28 को इवनिंग तक रिजल्ट इन्होंने कहा घोषित कर दिया जाएगा। तो उसके बाद अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आप SPPT के लिए जा सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 9 AM to 12 noon होगा और उसके बाद skill proficiency and physical test 2 PM to 5 PM पर होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए नीचे लिखा हुआ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको SPPT में अगर आपका सिलेक्शन हुआ तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने होंगे। सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट्स का वीडियो मैंने अलग से बनाया हुआ, आप देख लीजिएगा। बाकी चीज़ें यहाँ पर लिखी भी हुई हैं, आप पढ़ सकते हैं। ये नोटिस मैं आपको अपने telegram Group में दे दूंगा। ऑफिशियल जो telegram Group है हमारा career update by engineer, वहाँ पर आपको ये नोटिस मिल जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बर्थ प्रूफ, कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है, discharge certificate of ex serviceman along with one set self attested photocopy, original के साथ one set self attested photocopy. Without original document candidate shall not be allowed in appear in SPPT। अगर आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो आप SPPT में जो है पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। तो उम्मीद है कि आपको कुछ चीज़ें जो आप परेशान थे बहुत ज़्यादा वो क्लियर हुई होंगी। तो अगर आप रुकना चाहते हैं, आपको ये लगता है कि आप SPPT में सेलेक्ट हो जाएंगे, तो आपको एक रात कहीं रुकना पड़ेगा ताकि 28 को इवनिंग तक अगर रिजल्ट आ जाए तो आप अपना रिजल्ट देख लीजिए, और SPPT में सेलेक्ट हैं तो रुकिए, नहीं तो फिर अपने घर वापस आ जाइए। तो उम्मीद करता हूँ कुछ डाउट्स आपके क्लियर हुए होंगे। अगर और कोई नोटिस इसके रिगार्डिंग आता है तो उसका वीडियो के माध्यम से मैं आपको जानकारी दे दूंगा। बने रहिए हमारे साथ नई अपडेट नई जानकारी पाने के लिए। चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।